Charles Darwin एक इंग्लिश नेचुरलिस्ट था जिसने ऑर्गेनिक एवोल्यूशन की theory theory of natural selection पेश की थी। Charles Darwin 1809 में इंग्लैंड में पैदा हुआ। इसका वालिद पेशे से एक डॉक्टर था। इसका वालिद चाहता था कि Charles Darwin भी उसकी तरह ही मेडिकल के प्रोफेशन में जाए, यानी वो भी चाहता था कि उसका बेटा भी डॉक्टर बने। लेकिन Darwin को मेडिकल की पढ़ाई में कुछ ज़्यादा दिलचस्पी नहीं थी, क्योंकि Darwin ने अपनी जवानी में अपने पास कुत्ते और कुछ शिकारी परिंदे पाले हुए थे। तो इन सरगर्मियों की वजह से इसको अपने स्कूल की पढ़ाई में भी कुछ ज़्यादा दिलचस्पी नहीं थी। इसको स्कॉटलैंड में 1825 में मेडिकल कॉलेज में एडमिशन मिला, लेकिन चूँकि इसको मेडिकल की फील्ड में इंटरेस्ट नहीं था तो बाद में इसके वालिद ने इसको क्राइस्ट कॉलेज कैम्ब्रिज में दाखिला करवाया और वहाँ से 1831 में इसने अपनी ग्रेजुएशन आर्ट्स में पास की। उस कॉलेज में यानी कैम्ब्रिज में एक बॉटनी का professor John S Henslow Darwin की सलाहियतों को जान गया। उस वक्त यानी 1831 में एक बहरी जहाज़ HMS Beagle एक बहरी मुहिम पर जा रहा था। तो उस बहरी जहाज़ में उस बॉटनी के प्रोफेसर जॉन एस हेंसलो ने Darwin को बतौर नेचुरलिस्ट नॉमिनेट किया।
ये बहरी जहाज़ सताईस दिसंबर उन्नीस सौ अठारह सौ इकतीस में पाँच साला सफ़र के लिए रवाना हुआ। इस सफ़र के दौरान Darwin ने साउथ अमेरिका के ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, फॉसिल्स और वॉल्केनिक पीक्स को एक्सप्लोर किया। अगर आप इस डायग्राम को देखें तो इसमें आपको उस बहरी जहाज़ का पूरा समुद्री सफ़र का रूट नज़र आएगा। तो वो बहरी जहाज़ इंग्लैंड से रवाना हुआ। तो यहाँ इंग्लैंड से जहाज़ रवाना हुआ और उसने पूरी ज़मीन का चक्कर लगाया। अपने इस सफ़र के दौरान वो साउथ अमेरिका में भी रुका। इसके अलावा साउथ अमेरिका के साथ इक्वाडोर के साहिल से तकरीबन 900 किलोमीटर के फासले पर जज़ीरों का एक ग्रुप मौजूद है, जिसे गैलापागोस आइलैंड्स के नाम से जाना जाता है। Darwin ने गैलापागोस आइलैंड्स पर पाँच हफ्ते गुजारे। इन आइलैंड्स पर Darwin ने पौधों और जानवरों की मुख्तलिफ़ इकसाम यानी डिफरेंट स्पीशीज़ का मुशाहिदा किया तो उसे पता चला कि डिफरेंट आइलैंड्स पर पाई जाने वाली स्पीशीज़ में से कुछ स्पीशीज़ सिर्फ उस आइलैंड तक ही महदूद हैं, जबकि जो आपस में करीबी जज़ीरे हैं उनकी स्पीशीज़ भी काफ़ी मिलती जुलती हैं। और उसमें एक ख़ास बात यह थी कि इस जज़ीरे की जो स्पीशीज़ थी, यानी जो गैलापागोस आइलैंड पर स्पीशीज़ पाई जाती थीं, वो स्पीशीज़ दुनिया के किसी और इलाके में नहीं पाई जाती थी।
जब ये सफ़र ख़त्म हुआ तो उस वक्त Darwin की उम्र सताईस साल थी। उसने अपनी बाकी की ज़िंदगी जो उसने वहाँ से जानवरों के स्पेसिमेंस यानी नमूने इकट्ठे किए थे, उनका मुशाहिदा करने में और उनके मुतालिक अपने नोट्स लिखने में और उन नोट्स को री रीड करने में गुजार दिए। इस दौरान उसने नए मुशाहिदात भी बनाए। Darwin ने बहुत सी पब्लिकेशंस प्रिपेयर की, लेकिन इसकी सबसे important publication on the origin of species by means of natural selection के नाम से जानी जाती है, जो कि 1859 में पब्लिश हुई। इस पब्लिकेशन ने बायोलॉजी में इनकलाब बरपा कर दिया, क्योंकि इस पब्लिकेशन में ही Darwin ने Theory of Natural selection को पेश किया था।